अस्सलाम टू एवरीवन, I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे। आप देख रहे हो JK STUDY POINT और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे jkbopee Bsc Nursing Paramedical and Technology course के सेकंड राउंड के रिगार्डिंग। कंफर्म हम आपको बताएंगे कि आपका सेकंड राउंड होगा कि नहीं होगा। आपके लिए Good News है। इसके अलावा सेकंड राउंड की एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, कट ऑफ किस हिसाब से जाएगा, सारी डिटेल्स हम इस वीडियो में प्रोवाइड करेंगे सेकंड राउंड के रिगार्डिंग। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो ज़रूर एंड तक देखना। सबसे पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर करना। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं कि आप हमारे व्हाट्सएप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, ज्वाइन जरूर करना। बाकी जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना अपने दूसरे दोस्तों के साथ, ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए, उनको भी पता चल जाए इस अपडेट के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले अगर हम फर्स्ट राउंड की बात करेंगे, आप सब लोगों को ऑलरेडी पता होगा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो चुका है। अब कॉलेज ज्वाइनिंग प्रोसेस चल रही है पाँच तारीख तक, वो भी ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद आपका जो सेकंड राउंड है वो कंफर्म हो जाएगा। सेकंड राउंड होने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, हर किसी कॉलेज को रिपोर्ट करना होता है jkbopee को कि हमारे पास कितनी सीट्स वैकेंट है, उसके हिसाब से फिर आपका सीट मैट्रिक्स बन जाता है। और सेकंड राउंड की जो काउंसलिंग होती है वो ऑफलाइन होती है, आपको ऑलरेडी पता होगा। और पहले दिन ही आपको सीट मैट्रिक्स देखने को मिलता है शाम को ही। फिर सुबह जब आपकी काउंसलिंग होती है आपको पहले ही पता होता है किस कॉलेज में कौन सी सीट वैकेंट है और मेरे कट ऑफ के हिसाब से मुझे कौन सी सीट मिलेगी। और जो ऑफलाइन काउंसलिंग है इसमें आपको सब कुछ क्लियर हो जाता है, क्योंकि ऑनलाइन काउंसलिंग में आप कम कॉलेज सेलेक्ट कर लेते हो तो आपके जो सिलेक्शन के चांस है वो कम रह जाते हैं। लेकिन ऑफलाइन में आपको सब कुछ सामने रहता है, ऑब्वियसली वो वहाँ से आपको पूछ भी लेते हैं ये कॉलेज वैकेंट है, आपको ऑप्शंस दिए जाते हैं, तो ऑब्वियसली आपको वहाँ से सही रहता है। अब ऑफलाइन काउंसलिंग आपकी होगी सेकंड राउंड की। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ ये ऑलरेडी क्लियर हो चुका है कि जो आपका सेकंड राउंड है वो कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि अगर आप फर्स्ट राउंड की नोटिफिकेशन देखोगे जो सिलेक्शन लिस्ट आया था उसमें क्लियरली मेंशन किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो आपका सेकंड राउंड है वो ऑफलाइन मोड में हो जाएगा और जो हॉरिजॉन्टल सीट्स हैं वो वहाँ पे फिल की जाएंगी। यहाँ पे आप नोट खुद पढ़ सकते हो, the shortfall in horizontal reservation that is 61 in BSc nursing, 46 in BSc paramedical, 6 in BSc technology course. ये सीट्स अभी फिल नहीं हुई है। लगभग आप देख सकते हो 110 सीट्स अभी पेंडिंग है जो अभी फिल नहीं हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सेकंड राउंड के बारे में इन्होंने डायरेक्टली यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, तो ऑब्वियसली सेकंड राउंड कंफर्म हो जाएगा। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारी जो काउंसलिंग्स है वो ख़त्म हो चुकी है, बी फार्मेसी, लेटरल एंट्री वगैरह, तो इनके पास बहुत ज़्यादा टाइम है अभी। और यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट्स के रिगार्डिंग भी कंफ्यूज है कि हमारे क्लास कब तक स्टार्ट हो जाएंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ कश्मीर में क्या होता है, यहाँ पे दो सेशंस होते हैं, I N C की तरफ से डेट्स एक्सटेंड भी कर दिए जाते हैं, इवन और आठ सेशन। उसके रिगार्डिंग आप टेंशन मत लो कि हमारा क्लास कब स्टार्ट हो जाएंगे, अगर हम लेट करेंगे एडमिशन उससे कोई प्रॉब्लम वगैरह मत होगी या कोई इशू मत आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो इजीली सेकंड राउंड कंफर्म हो जाएगा। अब सेकंड राउंड में कट ऑफ क्या रहेगा, ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है मुझसे कि सेकंड राउंड में किस हिसाब से कट ऑफ जाएगा। जहाँ तक मुझे लगता है फोर्टी आपका कट ऑफ रहेगा, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि 40 कट ऑफ सही है, क्योंकि लगभग बारह तेरह हज़ार कैंडिडेट्स को तब बुलाया जाएगा अगर 40 कट ऑफ रखा जाएगा। अब अगर इन्होंने ज़्यादा ही कम किया तो ज़्यादा से ज़्यादा 38 या 35 जा सकता है, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि 35 ये नहीं करेंगे, ये ज़्यादा से ज़्यादा 40 करेंगे। अब 40 से बिलो जो कैंडिडेट्स है वो फिर क्या करेंगे, तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप जे एंड के से बाहर एडमिशन करना चाहते हो तो आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। पैरामेडिकल का कोई भी कोर्स आप अंडर सेवेंटी थाउजेंड कर सकते हो per year with hostel and mess. उसमें आपको thirty five thousand per semester fee रहेगा विथ हॉस्टल एंड मेस। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ हंड्रेड परसेंट गारंटी रहेगी, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी रहेगी आगे। इसके अलावा आपको फ़ायदा है jkbopee से, क्योंकि आपको अगर हम jkbopee की बात करेंगे तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड फ़ी है पैरामेडिकल कोर्स का, फिर हॉस्टल खर्चा, फिर खाने पीने का, तो ऑब्वियसली ये वन ट्वेंटी तक चला जाता है, one lakh twenty thousand per year. तो यहाँ पे आपको सेवेंटी मतलब उससे हाफ की रेट पे वही कोर्स मिलेगा और अच्छी यूनिवर्सिटी मिलेगी। तो ऑब्वियसली अगर आप उसके बारे में डिस्कस करना चाहते हैं, अच्छे से जानना चाहते हैं, पैरामेडिकल में कहीं भी एडमिशन लेना चाहते हैं बाहर, तो आप हमारे साथ कंटेक्ट कर सकते हो seven zero zero six seven two three two nine six. ये मैं सिर्फ उन कैंडिडेट्स के लिए बोल रहा हूँ जो फोर्टी से नीचे हैं। अब फोर्टी से लेकर फिफ्टी तक जो कैंडिडेट्स हैं उनको भी प्राइवेट कॉलेज से ऑब्वियसली मिलेंगे, तो वो भी इसके रिलेटेड हमारे साथ बात कर सकते हैं। बाकी फिफ्टी से ऊपर अगर आपके पॉइंट्स हैं तो आप सेकंड राउंड का वेट कर सकते हैं, then आपके लिए वो वर्थ it है, आपका कोई फ़ायदा है। बाकी अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो बाहर जाने के लिए तो प्लीज़ हमें मैसेज मत करना फिर, क्योंकि आप हमारा भी टाइम वेस्ट करते हो, खुद का भी आपका टाइम वेस्ट हो जाता है। उन्हीं कैंडिडेट्स के लिए मैं बता रहा हूँ जो इंटरेस्टेड है, जो बाहर जा सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी मिलेगी एडमिशन की, और आपका जो प्रोसेस का सिस्टम है वो हम इजी कर देंगे, आपको एडमिशन लेटर ऑनलाइन दे देंगे उसके वगैरह। उसके बाद आप डायरेक्टली कॉलेज जाओगे, आपके क्लास ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। और एक बेनिफिट यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ उन कैंडिडेट्स के लिए जो हमारे थ्रू बाहर एडमिशन करेंगे, तो मैं आपको बता देता हूँ आपके क्लासेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, आपका जो सेशन है वो जून से बन जाएगा, दिसंबर में आपका फर्स्ट सेम का एग्जाम होगा। अब अगर jkbopee की बात करेंगे तो वो दिसंबर से हो जाएगा, आपके सिक्स मंथ्स बच जाएंगे। तो आप इसके रिगार्डिंग सोच सकते हो। सिर्फ पैरामेडिकल कोर्स के लिए ये मैं बता रहा हूँ, बीएससी नर्सिंग के लिए बहुत ज़्यादा कॉस्टली है बाहर भी, तो बीएससी नर्सिंग आपको यहीं पे सही रहेगा। तो पैरामेडिकल कोर्स के लिए आप हमारे साथ कंटेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे हम कट ऑफ के रिगार्डिंग बात कर रहे थे, तो मैं आपको बता देता हूँ फोर्टी तक कट ऑफ जा सकता है, और सेकंड राउंड जब हो जाएगा उससे पहले आपको कन्फर्म हो जाएगा सीट्स किस हिसाब से वैकेंट है। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स पूछते हैं क्या सेकंड राउंड में हमें गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, तो मैं आपको बता देता हूँ जो भी अच्छे अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज है वो सारे फिल हो जाएंगे, उनमें सीट्स नहीं रहेंगी। पहली बात मैं यहाँ से आपको क्लियर कर देता हूँ। इसके अलावा जो फिर बाकी गवर्नमेंट कॉलेज रहेंगे उनमें भी हाई कट ऑफ चला जाएगा। ये नहीं है कि फोर्टी हो जाएगा कट ऑफ तो फिफ्टी पे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। लगभग सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट्स आपके होने चाहिए तब आपको कोई गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, अगर मिला वो भी प्राइवेट कॉलेज में। इसके अलावा जो सीट्स है वो वैकेंट होती है अखनूर साइड, रामबन साइड, और जो मैं आपको बता देता हूँ राजौरी साइड, जिन कॉलेज में कोई पसंद नहीं करता है जाना तो वहाँ पर सीट्स वैकेंट रहती है। जो जी एम सीज वगैरह अच्छे अच्छे जी एम सीज उनमें सीट्स वैकेंट नहीं रहती है। इसके अलावा सिक्किम सोरा वगैरह इनमें भी सीट्स वैकेंट नहीं रहती है। तो आप खुद भी ये अंदाज़ा लगा सकते हो पिछले साल जो काउंसलिंग हुई थी उससे पहले हुई थी, तो उन पर भी हमें पता चला था चार पाँच दो तीन सीट्स ऐसी ही वैकेंट होती है, ज़्यादा सीट्स वैकेंट नहीं होती है। जो नाइन्टी परसेंट सीट्स है वो प्राइवेट कॉलेज की वैकेंट होंगी। इसके अलावा उन कॉलेज की जो दूर इलाकों में आते हैं, रामबन, कठुआ वगैरह, तो इन पर आपको सीट मिल सकती है। बाकी अगर आप सोच रहे हो कि सिक्किम सोरा वगैरह नहीं मिलेगा आपको, तो ये आप दिमाग से पहले ही निकाल दो। और जो जम्मू के अच्छे कॉलेज हैं वो भी आपको अच्छे से यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि जम्मू के भी कुछ अच्छे कॉलेज हैं वो आपको नहीं मिलेंगे। जम्मू में जो कुछ कॉलेज हैं प्राइवेट कॉलेज वगैरह, डोल्फिन वगैरह या स्टेप्सन, उनमें सीट्स देखने को मिल जाएंगी, उनके लिए आप काउंसलिंग कर सकते हो। तो ये था उन स्टूडेंट्स के लिए जो सेकंड राउंड का वेट करना चाहते हैं या सेकंड राउंड में काउंसलिंग करना चाहते हैं, उनके लिए मैंने सारी प्रोसेस बता दी। ऑफलाइन आपका रहेगा, कट ऑफ किस हिसाब से जाएगा, कॉलेज कौन से रहेंगे। तो इसके रिगार्डिंग अगर आपका कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।